Hello guys and welcome back to our YouTube channel. मैं ट्रैवल कर रहा हूँ इसलिए best entry chart analysis series अभी एक वीक नहीं आएगी, लेकिन मैंने लर्निंग वीडियोस बनाए हैं वो मैं शेड्यूल कर दूंगा। उसमें से एक वीडियो है Most Powerful Candlestick जो है पिन बार। आज हम इसके ड्रॉबैक्स भी जानने वाले हैं, इसके पीछे का लॉजिक भी जानने वाले, इसके पीछे की Psychology भी जानने वाले, और सबसे इम्पोर्टेंट क्या इसको जहाँ भी दिखती है ट्रेड करना चाहिए या इसकी कोई स्पेशल जगह होती है चार्ट पे जहाँ पे ये बहुत अच्छे से काम करती है। ये सब कुछ हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, ठीक है। सबसे पहले पिन बार का लॉजिक मैं आपको बताता हूँ। किसी भी Candlestick का बेसिक्स अगर आपको पता होगा, ग्रीन कैंडल है तो ये इसका ओपनिंग होता है, करेक्ट। और अगर यहाँ पे क्लोज होती है तो ये इसका क्लोजिंग पॉइंट हो गया बॉडी का। रेड कैंडल में ओपनिंग होता है ये और क्लोजिंग होता है ये। अब विक को किस तरह से हमको आइडेंटिफाई करना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, थोड़ा सा ध्यान से सुनना है इसको। ये जो पिन बार है ना, ये ऑलरेडी एंट्री इसमें ट्रिगर हो चुकी है। कैसे हो चुकी है और इसमें एंट्री बाकी है, कैसे हो चुकी है कैसे बाकी है, ये हम डिटेल में जानते हैं। ये पिन बार आपको क्या बताती है कि प्राइस जो है, प्राइस एक्शन जिसको हम तो बोलते हैं, प्राइस मूवमेंट हम जिसको बोलते हैं, ये ओपनिंग प्राइस है, करेक्ट। तो अगर ये कैंडल पहले नीचे आई थी, इसका मतलब ये कैंडल क्या होगी, पहले ये कैंडल पहले रेड कलर की कैंडल होगी, करेक्ट है। अगर मैं इसको इस तरह से यहाँ पे बनाता हूँ, पिन बार में कैसे बनी है ये, पहले ये रेड कैंडल होगी, करेक्ट। उसके बाद जब ये नीचे से इसको रिजेक्शन मिलता है तो ये देखिए रेड कैंडल का मैंने आपको क्या बोलता है, यहाँ पे ओपनिंग यानी कि सेलर्स यहाँ पे ओपन हुए, मार्केट नीचे आया, नीचे से इसमें इतना हैवी रिजेक्शन आया कि जो प्राइस पे सेलर्स ओपन हुए थे उसको भी इसने क्रॉस कर दिया और तब जाके ये ग्रीन पिन बार बनती है, करेक्ट। ये है इसके पीछे का लॉजिक। मार्केट ओपन हुआ यहाँ पे, नीचे गया, यहाँ पे रेड कैंडल बनी पूरी, और फिर कैंडल क्लोज होने से पहले जो सेलर्स थे उनको मार्केट बायर्स ने डोमिनेंट करके क्रॉस कर दिया है, ठीक है, और सेलर्स के ऊपर जाके क्लोज हुए, तब जाके एक ग्रीन पिन बार बनती है। लेकिन रेड पिन बार में क्या है, रेड पिन बार ओपन हुई थी यहाँ तक, लो लगाया यहाँ तक और क्लोज हुई है सिर्फ यहीं तक, ठीक है, करेक्ट है, यहाँ पे क्लोज हुई, तो इसका मतलब है अभी भी इस पॉइंट पे तो सेलर्स है, तो ये पिन बार की एंट्री एक्टिवेट होगी जब नेक्स्ट कैंडल इसके ऊपर यहाँ पे निकलेगी। तो क्या होगा, जिसने यहाँ पे सेल किया था उनका स्टॉप लॉस यहाँ पे होगा ऊपर, करेक्ट है। और फिर जब नेक्स्ट कैंडल ये क्रॉस करती है तब यहाँ पे आपकी एंट्री होगी, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा यहाँ पे, करेक्ट है। तो ये पिन बार का लॉजिक है। तो आपको फर्क पता चल गया ग्रीन पिन बार और रेड पिन बार में, ठीक है। ग्रीन पिन बार अगर बन, बन चुकी है तो नो डाउट आपको वेट करना चाहिए क्रॉस करने का, लेकिन जो लॉजिक है अगर आप लॉजिकली देखोगे तो पिन बार जो सेलर्स थे उसको ऑलरेडी मार्केट ने क्रॉस कर दिया, तो आप इसमें ये थोड़ा सा अगर इस तरह से पुल बैक भी लेता है और फिर क्रॉस करता है, यहाँ पे भी आप एंटर कर सकते हो। लेकिन क्या आप अगर ये मार्केट यहाँ पे क्लोज हुआ है रेड कैंडल में और आप यहाँ पे पुल बैक में एंट्री ले सकते हो क्या? नहीं ले सकते, ये रिस्की हो जाएगा।
तो आई होप आपको पिन बार किस तरह से बनती है, क्या लॉजिक है, समझ में आ गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको कहाँ पे ट्रेड करना है, पहले हम पिन बार का कुछ लॉजिक देख लेते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया ये रेड पिन बार है, करेक्ट है, लेकिन क्या इसने अभी तक हाई ब्रेक किया कि नहीं किया? इसने हाई ब्रेक किया यहाँ पे, तो यहाँ पे आपकी एंट्री एक्टिवेट हो गई, यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस एक्टिवेट हो गया, करेक्ट है। और सिर्फ पिन बार आप ब्लाइंडली यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है, ठीक है, वो पॉइंट पे हम लोग बाद में आते हैं, पहले हम लोग सिर्फ पिन बार देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे पिन बार बनी, मार्केट थोड़ा सा नीचे आया, फिर मार्केट ऊपर जाके एस एल हिट कर दिया पिन बार पे जो ट्रेड करता है उसका, करेक्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक पिन बार बनी, मार्केट ने एंट्री दी और वन एस टू टू का आपको प्रॉफिट भी दिया, ठीक है, पिन बार बनती है। लेकिन अगर क्या आपको कोई सपोर्ट जोन है, इस तरह से ये एक सपोर्ट जोन है, करेक्ट, मार्केट यहाँ से आया और यहाँ पे एक नेगेटिव पिन बार बना रहा है, तो क्या आप यहाँ पे लोगे? चांसेस है कि ये फेल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? जोन यहाँ पे सपोर्ट जोन है, जोन यहाँ पे डिमांड जोन है। Candlestick भले ही आपको बेरिश है, लेकिन सिर्फ एक Candlestick, एक 15 मिनट की Candlestick देख के क्या आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो? क्या नहीं कर सकते। तो इसीलिए इसका फॉर्मेशन, इसका जो प्लेस होता है, जो चार्ट पे इसका लोकेशन होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कोई भी आप अगर प्रॉपर्टी देखते हो, कोई भी बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है, तो आप क्या बोलते हो, बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है, सबसे इंपॉर्टेंट क्रीम लोकेशन है, करेक्ट है। तो क्रीम लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है चार्ट पे भी, ठीक है। पिन बार बहुत अच्छी Candlestick है, नो डाउट, बहुत अच्छा रिजल्ट देती है, नो डाउट, बहुत जल्दी एंट्री दे, देती है, नो डाउट, छोटा स्टॉप लॉस है, नो डाउट। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे आता है, इतना यहाँ से मार्केट नीचे आ चुका है और नीचे जाएगा यहाँ पे पिन बार बना के, इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है। होने को मार्केट में कुछ भी हो सकता है, मार्केट अनसर्टेन होता है, लेकिन प्रोबेबिलिटीज़ जो ज़्यादा होती है वो मेरा काम है आप तक पहुँचाना, आपको एक्सप्लेन करना। अब ऐसा ही कुछ हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे आप अगर देखोगे मार्केट यहाँ से लेके यहाँ तक नीचे आया। पॉइंट वाइज मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि सिर्फ अगर इस तरह से मैं आपको बताऊँगा आपको लगेगा ये बहुत छोटा सा मूव है, लेकिन अगर आप इस तरह से देखते हो तो ये 400 पॉइंट्स का मूव है यहाँ से यहाँ तक, और 400 पॉइंट जाने के बाद यहाँ पे एक रेड कलर की पिन बार बनाया, एंट्री भी इसने लो भी क्रॉस किया। अगर आप देखो कि नेक्स्ट कैंडल ने इसका लो क्रॉस कर दिया था, लेकिन मार्केट हो गया रिवर्स। तो लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो एक ग्रीन पिन बार है, मार्केट ऑलरेडी यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल किया है। कितना पॉइंट ट्रैवल किया ये मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से अगर आप देखते हो 800 पॉइंट्स का ये मूव है। 800 पॉइंट्स के बाद अगर आपको एक बुलिश पिन बार दिख रही है तो क्या आप यहाँ पे लेना पसंद करोगे जब मूव ऑलरेडी निकल चुका है? मैं तो बिल्कुल यहाँ पे लेना पसंद नहीं करूँगा, भले ही मार्केट और ऊपर क्यों ना चले जाए। इस तरह के कुछ बेसिक कैलकुलेशंस होते हैं, कैलकुलेशन करके चलिए, प्रीवियस डाटा देखिए मार्केट का, कोई भी हो, इनसाइड कैंडल हो, मैंने आपको ऑलरेडी इनसाइड कैंडल एडवांस्ड जो स्ट्रैटेजी है, एक तो मैंने इनसाइड कैंडल सबसे पहले बनाई थी इस चैनल के स्टार्ट होती, उसको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। लेकिन इनसाइड कैंडल की एडवांस्ड वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो मैं आपको RECOMMEND करूँगा वो देखिए, आपको उसमें ये देखिए इनसाइड कैंडल स्ट्रैटेजी एडवांस्ड, ये सीखो। इनसाइड कैंडल अगर बुलिश सिग्नल देती है तो उसकी भी लोकेशन इंपॉर्टेंट है, वो मैंने उस वीडियो में बताया। इस तरह से डिटेल में आपको कोई नहीं बताएगा, ठीक है। कोई आपको बता देगा पिन बार यूज़ करो, लेकिन कहाँ पे यूज़ करना है, कब काम करेगी, क्या लोकेशन इंपॉर्टेंट है, क्या मार्केट स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आपको आज की वीडियो में पता चल गया होगा। ये देखिए और एक पिन बार मार्केट रिट्रेस हुआ, ये देखिए अब ये परफेक्ट जगह पे बनी है पिन बार, मार्केट ऊपर गया, पुल बैक लिया, फिबोनाची लगा सकते हो आप यहाँ से। देखते हैं हम लोग फिबोनाची लगा के क्या यहाँ पे कोई अच्छी लेवल आ रही है क्या फिबोनाची की। ये देखिए एग्जैक्टली फिफ्टी परसेंट पे आया, रिजेक्शन मिला, पिन बार बनी, एंट्री ट्रिगर हो गई, स्टॉप लॉस नीचे लग गया, मार्केट थोड़ा पुल बैक देके कंटिन्यू ऊपर, बहुत अच्छा प्रॉफिट आपको मिल गया, करेक्ट। तो ये है पिन बार स्ट्रैटेजी आप लोगों के लिए। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी कहाँ पे यूज़ करना है, कब यूज़ करना है। थोड़ा स्लोली मैं बोलता हूँ क्योंकि बहुत लोग न्यू होते हैं, सीखने में उनको आसानी होनी चाहिए। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक है, अगर आपको ये वीडियो में से कुछ भी सीखने को मिला है तो लाइक करके ही जाना, लाइक और शेयर और कमेंट कर देना। आपको कोई और आइडिया चाहिए, कोई और आपको डाउट है, कोई और स्ट्रैटेजी चाहिए, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हो। टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, और कोई क्वेरी हो तो व्हाट्सएप भी कर सकते हो। Thank you for watching this video guys, see you in the next video. Thank you.